इस्राइल और हमास के बीच गाजा में युद्ध चल रहा है जहां इरान समर्थित लेबनान का हिजबुल्ला समू हमास के पक्ष में खड़ा है हर दिन लेबनान से दरजन भर से ज्यादा रॉकेट मिसाइले और ड्रोन इसराइल या फिर इसराइली कबजे वाले इलाको पर दागे जा रहे हैं इस से मिडली इस्ट में तनाव थमने का नाम नहीं ले रहा हिजबुल्ला इसराइली बलों की कमर तोड़ने में लगा हुआ ह हिजबुल्ला के हमलों से इसराइल कई फ्रंट पर युद्ध लड़ने को मजबूर हो गया है लिबनान की तरफ से हिजबुल्ला के हमलों का जवाब देने के लिए इसराइली डिफेंस फोर्स यानि की आईडियफ ने भी मोर्चा संभालते हुए जवाबी कारवाई की है हिजबुल्ला ने इसे एर स्पेस का उलंगन मानते हुए कारवाई की है माना जा रहा है कि हिजबुल्ला ठिकानों की परताल के लिए इसराइली जेट्स गश्त लगा रहे थे इस दोरान वो हिजबुल्ला लड़ाकों के निशाने पर आ गए इसके बाद तुरंत हिजबु इसराइली लड़ाकों विमानों पर मिसाइल एदागी गई इससे इसराइल को पीछे हटने और लेबनानी फिलिस्तीनी सीमा से पीछे जाने के लिए मजबूर होना पड़ा प्रतिरोध ने बुद्वार देर रात तक कई ऑपरिशन भी चलाए जो अगले दिन तक जारी रह लड़ाकों ने बिरकेट रिशा मिलिटरी साइट पर हमला किया है दावा है कि सीधे हमले में स्पाइवेर को निशाना बनाया गया जिसे सटीक हमले में खत्म कर दिया गया लड़ाकों ने कबजे वाले लेबनानी शीबा फार्म्स में रुईसत अलकरन मिलिटरी साइट पर भी हमला करने का दावा किया जो आल मिली किया मिलिटरी साइट में घुज गया था बताया जाता है कि लडाकों ने पहले घात लगा कर इसराइली बलो की गतिविद्यों पर नज़र रखी इसके बाद तारगेट के नजदीक आते ही काफिले पर तोब खाने और रॉकेट चाबलो ने भी पुष्टी की है आईडिएफ के मुताबिक माउंट डोव इलाके पर लेबनान के रॉकेट हमले से एक सैनिक गंभी रूप से घायल हुआ है माउंट डोव में कई सैन ने अड़्डे है जहां पर कई प्रोजेक्टाइल्स दागे गए थे केरिज शमोना इल इलाके को प्रभावित किया जबकि अन्ने को रोग दिया गया हिजबुला के हवाई हमलों के चलते लेबनान बॉर्डर के पास उत्री इलाकों में दिन में कई बार रॉकेट और ड्रोन अलर्ट सायरन बजते रहे वही आईडियफ के अनुसार लेबनान के हमलों का इसराइली बलो ने भी करारा जवाब दिया सैनिकों ने तोब खाने के साथ लॉंचिंग साइट पर गोली बारी की लड़ाकों विमानों ने कफर हाम में हिजबुला रॉकेट लॉंचर आयतराक्षब में बुनियादी धाचे और खियाम में अब्जर्वेशन चौकी पर हमला किया है आईडियफ ने बताया कि दक्षणी लेबनान के टालूसे में हिजबुला लड़ाकों के ठिकानों पर ड्रोन हमला किया गया जहां से इसराइल की ओर रॉकेट लॉंच किये जा रहे थे इसराइली बलो ने अपने जेट्स से दक्षणी लेबनान की एक इमारत पर भी एर स् इस्तिमाल लिबनान से इसराइल पर रॉकेट दागने के लिए होता था